हाय एवरीवन, मेरा नाम ऋचा जैन है। Welcome back to my channel Kids Developmental Activities. तो आज की जो हमारी वीडियो रहेगी वो रहेगी स्पीच के रिगार्डिंग, क्योंकि बहुत सारी क्वेरीज स्पीच पे भी रहती है कि बच्चे बोल नहीं रहे हैं, कैसे हम उनको बोलना सिखाएँ, कैसे हम उनकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ाएँ। तो आज हम कुछ इसी तरह की बातें करेंगे। तो स्पीच पे ऑलरेडी मैं बहुत सारी वीडियोस बना चुकी हूँ। आप मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट में जाके स्पीच एक्टिविटीज़ फोल्डर में वो वीडियोस देख सकते हैं। मैंने ऑलरेडी एक सीरीज़ पहले करी है जिसमें अगर बच्चा नॉन वर्बल है, उसकी कोई साउंड्स नहीं है, उसको वर्ड्स नहीं आ रहे हैं, तो आप कैसे उसको मोटिवेट करके किस तरह से स्पीच प्रोड्यूस कर सकते हैं, साउंड्स प्रोड्यूस करा सकते हैं, वर्ड सिखा सकते हैं। That is the first thing you have to do. अगर बच्चे का कोई भी वर्ड नहीं है, उसकी स्पीच बिल्कुल ज़ीरो है, नॉन वर्बल है बच्चा, तो कैसे हमें काम करना है। अब बच्चे के पास कुछ एक वर्ड्स हैं, बट हमें उसे और क्या कैसे सिखाना है उस पर ऑलरेडी वीडियोस हैं। तो वो है वोकेबलरी इंक्रीज करने की वीडियोस, तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। अब बात करते हैं बेसिक स्पीच कॉन्सेप्ट की। स्पीच में क्या-क्या चीज़ें हमें माइंड में रखनी है। मुझे लगता है हमें नॉलेज होनी चाहिए इन सब चीज़ों की, तो हमें पता चलेगा हमारा बच्चा किस लेवल पे है, स्पीच उसकी किस लेवल पे है, हम आगे स्पीच को कैसे बढ़ा सकते हैं। अगर बेसिक नॉलेज होगी तो हमें इन चीज़ों में हेल्प रहती है। तो हम बात करते हैं आज स्पीच में। अभी मैंने एक हेडिंग डालकर वीडियो बनाया था नाउन के बारे में कि हमें नाउन इंट्रोड्यूस करानी है। तो उसका मतलब क्या होता है, अगर हम स्पीच की एक पिरामिड में चलें या फिर उसकी लाइंस में चलें तो सबसे पहले साउंड्स आनी चाहिए, उसके बाद वर्ड्स। जितने ज़्यादा वर्ड्स होंगे बच्चे के पास उतना ज़्यादा उसको इजी रहेगा अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने में। तो सबसे ज़रूरी है नाउन्स, उसके बाद ज़रूरी है प्रोनाउंस, कि उसको ये पता है ये मम्मी है, ये पापा हैं, तो हमें उनको कन्वर्सेशन में कैसे यूज़ करना है, मैं, आप, तुम, ये सेकंड चीज़ रहती है। फिर होता है एक्शन वर्ड्स, जो हम बोलते हैं वर्ब्स, कि बच्चे को वर्ब्स के बारे में पता होना चाहिए। वर्ब्स क्या होती हैं? खाना खाया ईटिंग, पानी पिया ड्रिंकिंग। तो ये एक्शन वर्ड्स हमें समझाने बताने ज़रूरी हैं कि this is the action, this is the word. उसको एसोसिएशन कराना ज़रूरी है उस एक्शन से, ताकि उसको अंडरस्टैंडिंग आए कि हम क्या कह रहे हैं और वो कैसे उस चीज़ को एक्सप्लेन करें। तो this is the third thing.
बच्चे को एक्शन वर्ड्स कराते हैं फिर हम। फिर जो फोर्थ थिंग रहती है वो होती है प्रेपोजिशंस। क्या हमारे बच्चों को प्रेपोजिशंस आती हैं? प्रेपोजिशंस सुनने में लगेगा यार ये क्या इंग्लिश ग्रामर का सब्जेक्ट चल रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर हम इन चीज़ों को माइंड में रख के बच्चे की स्पीच पे काम करेंगे, कंसेप्ट हमें क्लियर होगा कि हमें क्या-क्या चीज़ें बतानी है, तभी तो हम उस पर काम कर पाएंगे। तो फोर्थ चीज़ रहती है प्रेपोजिशन। प्रेपोजिशन में हम ऊपर, नीचे, अंदर, बाहर, आगे, पीछे, दूर, पास, ओपन, क्लोज, ये सब चीज़ें कवर करते हैं। तो ये फोर्थ कॉन्सेप्ट रहता है कि बच्चे को प्रेपोजिशंस बताना, ठीक है। फिर फिफ्थ कॉन्सेप्ट रहता है and that is the main concept. अगर हम ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग की बात करें, ये चारों पांचों चीज़ें हमने कराई, उसके बाद हमें बताना है व्हाट, व्हेन, वाई, हु। ये जो डब्ल्यू एच फैमिली के क्वेश्चंस होते हैं, ये बच्चे को पूछना, उसके आंसर्स करना, क्या हो रहा है वो सब सिखाना ज़रूरी है। व्हाट कि ये चीज़ क्या है, व्हाट इज़ दिस, हु ये कौन है, अंकल हैं, आंटी हैं, भैया हैं, दीदी हैं, गर्ल है, बॉय है, वो चीज़ क्लियर कराना। ये मम्मी है, ये पापा है, दिस इज हु कॉन्सेप्ट। फिर आता है व्हेन। व्हेन का क्या कॉन्सेप्ट रहेगा कि अब दिन है, अब रात हो गई है, अब इवनिंग हो गई है, मैं अब स्कूल जाऊंगा। When you will go to school, मैं सुबह स्कूल जाऊंगा, पापा नाइट में घर आएंगे। ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट, बहुत लंबे चौड़े कॉन्सेप्ट नहीं लेने हैं। तो व्हेन, फिर उसके बाद आता है वाई, आपको आ, क्या करना है, वाई मतलब मुझे भूख लगी है इसलिए मुझे खाना चाहिए, भूख लगी है ओके खाना चाहिए। तो बेसिक जो चीज़ें हैं आप उनको ब्रेक कीजिए, what, when, who, how, why. Start with simple questions. What पे हमने बात करी थी पहले कि what is this, what is this, what is this, this is noun, basically noun. फिर हमने बात आज करेंगे हम लोग हु के बारे में। <clears throat> बच्चे को हु कॉन्सेप्ट कि हमें ये कौन है, ये बच्चे को एक्सप्लेन करना है, सिखाना है, उसकी एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग बनानी है कि सामने वाला पर्सन क्या है। जब वो चीज़ें वो समझने लगेगा, आप देखेंगे ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग में बेनिफिट होगा। तो आज मैं सिर्फ छोट शॉर्ट शॉर्ट वीडियोस में करेंगे, क्योंकि अगर मैं सारी चीज़ें इकट्ठे करूँगी तो दो घंटे की वीडियो बन जाएगी, वो मेरे लिए भी मुश्किल है बनाना, आप लोगों के लिए समझना भी मुश्किल हो जाएगा। तो हम एक एक कॉन्सेप्ट करके करेंगे कि हु, मुझे आज ये क्लियर करना है मेरे बच्चे को हु कॉन्सेप्ट। तो आज हम हु पे बात करेंगे, हु क्वेश्चंस हम कैसे सिखाएं बच्चे को, उसके लिए हमें क्या चाहिए होगा। मैंने आपको बताया हमारे बच्चे विजुअल लर्नर्स होते हैं। विजुअल लर्नर्स अगर एक नॉर्मल बच्चे की भी बात करूं, अगर हम विजुअली कोई चीज़ उसको दिखाएंगे उसको जल्दी कॉन्सेप्ट क्लियर होगा रादर देन सिर्फ बोलने से या वैसे दिखाने से। तो हम लोग हमेशा जब भी speech therapy की बात करेंगे, स्पीच की बात करेंगे या कोई भी नया कंसेप्ट सिखाने की बात करेंगे, flash cards के थ्रू करेंगे तो लर्निंग ईजी और जल्दी हो जाएगी। तो flash card कैसे बनाने हैं वो मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ उसके ऊपर, मैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। जितने ज़्यादा flash cards बनाएंगे उतना ज़्यादा उनको ईजी रहेगा सिखाना। तो flash cards की मदद से हम लोग हु कॉन्सेप्ट कि कौन है ये करेंगे। और इस एक्टिविटी में मैंने जो है एक्शन वर्ब्स की भी, मतलब एक्शन वर्ब्स वाले मेरे कार्ड्स हैं, उसी के थ्रू मैंने हु कराया था। तो वो दोनों चीज़ें आप देखेंगे कि कैसे हम एक्शन वर्ड्स बता सकते हैं और कैसे हु कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं बच्चे को। तो जितने ज़्यादा flash cards बनाएंगे उतना जल्दी रहेगा। Start with 3-4 flash cards. Basic concept पहले गर्ल एंड बॉय का लीजिए कि this is girl, this is boy. बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट आप बच्चे को लेकर आएंगे, बच्चा कंफ्यूज हो जाएगा और उसको समझाना मुश्किल हो जाएगा। तो सिंपल कॉन्सेप्ट स्टार्टिंग में दो, अ, सिक्स flash cards बनाए, 3 गर्ल्स के, 3 बॉयज़ के, आपने उसको आइडेंटिफाई कराना है कि this is girl, this is boy, this is girl, this is boy, ठीक है। तो उससे उसको, अ, गर्ल बॉय हो गया, अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो गया। Then introduce baby, then introduce uncle, then introduce aunty. तो इस तरह से आपने हु कॉन्सेप्ट क्लियर कराना है। फिर हम लोग उसके बाद नेक्स्ट जो जाएंगे प्रोफेशंस की तरफ भी जा सकते हैं, बट वो बहुत लेटर ऑन है, अभी हमें बेसिक अंडरस्टैंडिंग बनानी है, पहले ये स्टेप हम कवर करेंगे। तो let's have a look on the video कि हम कैसे हु कॉन्सेप्ट अपने बच्चों को एक्सप्लेन कर सकते हैं, कैसे सिखा सकते हैं। बेबी, बेबी क्या कर रहा है?
Baby, Doll,
Crawling.
Dolin,
Who is he? Baby.
Baby,
Very good. Krishna, ये कौन है?
Sheep,
स्लीप। कौन सो रहा है? कौन है ये? Who is he? कौन है ये? गर्ल है या बॉय है?
Dollar,
बॉय।
Boy,
कौन सो रहा है? बॉय। कौन सो रहा है? Boy. Krishna, hands. This is
sitting,
sitting. कौन बैठा है? कौन है ये?
baby,
Baby. Baby sitting. Very good. Krishna, this is laughing.
nothing,
Laughing कैसे करते हैं?
ha ha ha,
हा हा हा, लाफिंग। कौन लाफ कर रहा है? ये कौन है?
yeah, the,
गर्ल है या बॉय है?
dull,
Girl. Girl laughing.
dull, dull,
Girl. This is This is
Sixteen, eighteen.
drinking. कौन ड्रिंक कर रहा है? ये कौन है? गर्ल है या बॉय है?
The
कौन है ये? कृष्णा, गर्ल है या बॉय है?
huh? Boy.
Boy drinking. Very good. This is reading.
Meaning.
कौन रीड कर रहा है? Who is he?
The boy.
Boy. ये कौन है? बॉय है। This is, this is crying.
One.
Crying कैसे करते हैं? क्राइंग,
Ah.
क्राइंग डू क्राइंग। कौन रो रहा है? ये कौन है?
Baby.
बेबी रो रहा है।
Baby daughter.
हाँ, this is, this is jumping.
Jumping.
कौन जंप कर रहा है? कौन है ये?
The, the, the boy.
बॉय है ये? ओ, गर्ल है या बॉय है?
Girl.
गर्ल।
Ma tita t-shirt.
हाँ, नहीं करती। This is Krishna
The team.
talking. कौन टॉक कर रहा है? कौन है ये? ग-, हाँ, कौन है?
Corner.
गर्ल है या बॉय है?
Boy.
बॉय टॉक कर रहा है।
Sixteen.
हाँ, ये कौन है? गर्ल है, बॉय है, अंकल है, आंटी है, कौन है ये?
The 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 the
Girl. Very good, girl. ये कौन है?
Until
अंकल। ये कौन है? अंकल। ये कौन है?
ten.
ये गर्ल है, बॉय है, अंकल है, आंटी है, कौन है?
The boy. Boy.
बॉय है। ये, हाँ, ये कौन है?
Ma I see daddy. Auntie.
आंटी है, आंटी। ये कौन स्मेल कर रहा है?
Uncle.
Uncle. Very nice. So इस एक्टिविटी के थ्रू हम बच्चे को हु कॉन्सेप्ट सिखा सकते हैं बहुत इजीली। आपने फ्लैश कार्ड के थ्रू उसको कराया। स्टार्टिंग में हमने ज़्यादा नहीं लेने हैं concept, only girl boy uncle aunty, दो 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 लोग लेके हम लोगों ने क्लियर करते जाना है। अगर बच्चे ने पाँच दिन में वो कॉन्सेप्ट कर लिया तो पाँच दिन बाद दो और ऐड ऑन कर दीजिए। बच्चे ने दस दिन में किया तो दो दस दिन तक वो चीज़ें कराते रहिए। वो बच्चे के ऊपर डिपेंड करता है वो कितने दिनों में वो कॉन्सेप्ट करेगा। ऐसा कोई टाइम लिमिट नहीं है कि दस दिन में कर लेगा, पंद्रह दिन में कर लेगा। कोई बच्चा पाँच दिन में कर लेगा, कोई बच्चा हो सकता है ट्वेंटी डेज में करे। तो उसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। तो हमें बच्चे की कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग वो जज करना है, खुद ही देखना पड़ेगा। हाँ, अब मेरा बच्चा girl and boy easily differentiate कर रहा है, अब मैं नेक्स्ट दो और नए फ्लैश कार्ड्स उसमें ऐड ऑन कर दूँ।
जब हम फ्लैश कार्ड एक्टिविटी करते हैं उसके साथ साथ हमें क्या करना है, जब भी हम बच्चे को बाहर लेकर जा रहे हैं वॉक पे या घूमने के लिए पार्क में, आपने उससे पूछना है, पहले बताना है, ओ लुक, वो देखो वो गर्ल बैठी है, वो देखो बॉय खड़ा है। मतलब आपने उसको बताना है, आपने उससे पूछना नहीं है स्टार्टिंग में, आपने उसको बताना है, इनपुट देना है। जब आपने टेन ट्वेल्व डेज हो गए हैं इनपुट देते देते, आप उसे बोले ओ वो कौन है, अच्छा गर्ल है, उसने आंसर कर दिया। आप वेट कीजिए, थ्री सेकेंड का पोज लीजिए, फाइव सेकेंड का पोज लीजिए, वो एक बता रहा है बहुत अच्छी बात है, नहीं बता रहा, ओ वो कौन है, कौन है, नहीं बताया, ओ वो तो गर्ल है कृष्णा, ओ वो गर्ल है। तो इस तरह से आपने अब क्वेश्चन वे में पुट करना है ताकि उसको ये समझ में आए कि अब मुझे जवाब देना होता है। उसको ये नहीं पता कि कब जवाब देना है या I am suppose to say something, मुझे कुछ बोलना है, वो भी हमें सिखाना है कि आप ये क्वेश्चन पूछ रही है और मुझे जवाब देना है, ये चीज़ भी हमें सिखानी पड़ेगी क्योंकि उनको नहीं पता है, ठीक है ना। तो आपको उस तरह से वो क्वेश्चन पुट करना है, देन वेट करना है। कृष्णा ओ वो गर्ल है क्या, अच्छा वो गर्ल है, ताकि उसको ये पता चले कि इस तरह से जवाब देना होता है। अगर बच्चा नहीं बोलता है, उसकी स्पीच नहीं है, तो एटलीस्ट उसकी माइंड में वो चीज़ जा रही है कि इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इस तरह से आंसर किया जाता है। जब भी वो बोलेंगे तो उनको वो कॉन्सेप्ट आता होगा थोड़ा, और फिर आपको उतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बच्चे को वो चीज़ ऑलरेडी अंडरस्टैंडिंग रहेगी। अगर हम उस पर अभी से काम कर रहे हैं, कई बार हम सोचते हैं बच्चे की स्पीच ही नहीं है यार, कैसे बोलेगा, बोलते नहीं है, अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी तो एकदम से बोलेंगे तो सब बोलना शुरू कर देंगे। ये चीज़ें मैंने कृष्णा की जब स्पीच नहीं थी, आप मानिए उसकी स्पीच बिल्कुल नहीं थी, he was a completely non verbal kid. वो मम्मा पापा क्या कुछ भी नहीं बोलता था, सिर्फ चिल्लाता था, आ, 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 मतलब ऐसे वाली साउंड, और कुछ उसने मीनिंगफुल साउंड्स कभी प्रोड्यूस नहीं करी। बट जैसे जैसे मैंने स्टडी किया, इधर नॉलेज गेन की, तो मैंने ये चीज़ें उसके साथ स्टार्टिंग से ही स्टार्ट कर दी थी, सो that क्योंकि मुझे आ, मेरी फ्रेंड ने कहा था कि तुम ये मत सोचो कि उसको समझ में नहीं आ रहा है, ही अंडरस्टैंड्स एवरीथिंग, वो ब्रेन में रजिस्ट्रेशन तो जाएगी ना, तो जब वो बोलना शुरू करेगा उस टाइम वो एकदम से करेगा, तो आपको इतना मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, आपको इतना एफर्ट नहीं लगेगा और उसकी अंडरस्टैंडिंग ऑलरेडी एक बेस बन चुका होगा, आप थोड़ा पुश करेंगे फिर हो जाएगा। तो मैंने उसी टाइम वो सारी चीज़ें स्टार्ट की। तो आप मत सोचना कि मेरा बच्चा बोलता नहीं है, मैं क्यों करूँ, अभी इतना पेन क्यों लूँ, या फिर उसको इतना वो क्यों करूँ, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप उसके साथ ये सारी चीज़ें इस पर्टिकुलर पैटर्न, हम लोग सेल्फ टॉक की बात करते हैं, हम लोग पैसिव टॉक की बात करते हैं, एक्टिव टॉक की बात करते हैं, लेकिन उसको भी हम स्ट्रक्चर में करेंगे।
आई I mean mean, उसको एक प्रॉपर तरीके से करेंगे तो बच्चे पे उसकी अंडरस्टैंडिंग का बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। Self talk, active talk, passive talk बहुत इंपॉर्टेंट है स्पीच के लिए। अगर लेकिन उसमें हम स्ट्रक्चर डाल दें कि मुझे ऐसे करनी है ताकि मेरे बच्चे की अंडरस्टैंडिंग, आप उसका टेन टाइम्स ज़्यादा रिजल्ट देखेंगे कि हाँ बच्चे को उसकी अंडरस्टैंडिंग टेन टाइम्स बेटर रहेगी। शॉर्ट बात करना, crispy, to the point and साथ में आपने हु, व्हाट, व्हेन, वाई के सिंपल क्वेश्चंस फॉर्म करके और उसके सिंपल आंसर्स उनको बताने। तो जो हम लोग एक क्वेरी रहती है कि क्वेश्चन के आंसर नहीं देता है हमारा बच्चा, आप उसकी अंडरस्टैंडिंग में, आप उसके अनकॉन्शियस ब्रेन में जब वो मैसेज ऑलरेडी भेज चुके होंगे तो जब उसको बोलना आएगा वो बहुत जल्दी उन कॉन्सेप्ट्स को पिक कर पाएगा। मेरी बातें लंबी हो जाती हैं और मुझे किसी ने कहा कि आप ये मत बोला करो क्योंकि मैं टॉपिक से भटक जाती हूँ, मुझे लगता है फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाता है और फिर नेक्स्ट <laughs> मतलब मैं ये सारी चीज़ें अनकॉन्शियस माइंड के बारे में ज़रूर बात करूँगी एक दिन, क्योंकि अगर वो कॉन्सेप्ट आपको समझ में आता है ना तो आप अपने बच्चे के अनकॉन्शियस माइंड पे वर्क करके उनको बहुत जल्दी डेवलप कर सकते हैं। तो इसके बारे में अलग से वीडियो हम लोग शेयर करेंगे। तो आप उसको जब इस क्वेश्चंस की फॉर्म में और आंसर देंगे तो उसको क्वेश्चन आंसर समझ में आना लगेगा। समझ में आएगा तो वो क्वेश्चन के आंसर देना जल्दी सीख जाएगा। मेहनत करनी पड़ेगी लेकिन कम मेहनत करनी पड़ेगी। तो आज हमने इसीलिए हु क्वेश्चंस पे बात करी है। ओ दिस, ये कौन है? आ ये तो गर्ल है। Always talk in a jolly way. बच्चे को जब आप एक्सप्लेन सिटिंग activities में it should be educational activity, who is this, very to the point. लेकिन जब आप पार्क में फन टाइम पे, उसकी वॉक टाइम पे बात करेंगे तब आपने एजुकेशनल वे में बात नहीं करनी। हमेशा इस चीज़ का ध्यान दीजिए, सिटिंग एक्टिविटी पूरी प्रॉपर एजुकेशनल मेथड से, सो that बच्चा उतना सीरियस लेना शुरू करे इन फ्यूचर। अभी नहीं ले रहे हैं बट उनको पता चलेगा this is a pattern activity, this is a sitting activity, this is a serious activity. मम्मा इसमें पूरा एक टीचर की तरह रोल प्ले करेगी। She will play with me but ये मेरे को पूरा अटेंटिव होके करना है। जब उसका पार्क का टाइम है, फन का टाइम है, it should be a free time, तो उतना ही एंजॉय आपने करना है, इतना ही एंजॉय उसको कराना है। तो इन फ्यूचर उसको ऑर्गेनाइज होने में, उसकी अटेंशन लेने में, उसकी सिटिंग activities में आपको बहुत हेल्प मिलती है। तो ये चीज़ हमेशा माइंड में रखिए। तो हु क्वेश्चंस हमने बात की है और आप इस पे काम करके देखिए। आई होप आप, आपको आज स्पीच के बारे में कुछ क्लैरिटी आई होगी कि स्पीच में हमें किस किस चीज़ पे कैसे कैसे काम, आ, किस किस चीज़ पे काम करना चाहिए। और उन आ, आज हमने हु पे बात करी है, इन फ्यूचर और चीज़ों पे हम लोग बात करेंगे कि हम कैसे करा सकते हैं। तो आई होप आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं। पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.